खनियाधाना तहसील और सुधाकर तिवारी को लोकायुक्त ने एक लाख की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। आपको बता दें कि सरपंची के चुनाव का प्रमाण पत्र देने के एवज में एक लाख पचास हजार की की थी मांग। ग्राम पंचायत भरसुला के सरपंच पद से पांच वोटों से विजयी प्रत्याशी उमाशंकर लोधी से मांगे थे डेढ़ लाख रुपए। खबर खनियाधाना से आ रही है, जहां पर भरसुला से सरपंच पद से विजयी प्रत्याशी उमाशंकर लोधी से विजयी प्रमाण पत्र देने के एवज में खनियाधाना तहसील सुधाकर तिवारी ने तीन लाख रुपए की मांग की थी। इसमें फरियादी के द्वारा बातचीत के दौरान चुनाव में विजयी प्रमाण पत्र देने के एवज में डेढ़ लाख रुपए में सौदा तय हुआ था। इसकी पहली किश्त के एवज में पचास हजार रुपए की रकम ले ली गई थी। दूसरी किश्त आज खनियाधाना तहसीलदार सुधाकर तिवारी को एक लाख रुपए दी जा रही थी और एक लाख रुपए की रिश्वत लेते हुए ग्वालियर लोकायुक्त पुलिस ने रंगे हाथों गिरफ्तार किया।
ये आवेदक उमाशंकर लोधी हैं। इन्होंने पाँच जुलाई को लोकायुक्त कार्यालय ग्वालियर में शिकायत की थी कि उन्होंने सरपंच पद का चुनाव लड़ा है और उसमें वो अपनी निकटतम प्रतिद्वंदी से पाँच वोटों से विजयी हुए हैं और गणना पर्ची उन्हें प्राप्त की थी। तो जो ये तहसीलदार खनियाधाना है सुधाकर तिवारी, इनके द्वारा उनसे कहा जा रहा था कि विरोधी पार्टी तुम्हारे पीछे पड़ी हुई है, तो तुमको अगर चुनाव के जीतने का प्रमाण पत्र चाहिए तो तीन लाख रुपए मुझे दो। तो इस प्रकार उनके द्वारा तीन लाख रुपए आवेदक से जो है रिश्वत की मांग की जा रही थी। जब बातचीत रिकॉर्ड कराई गई तो वो डीलिंग के बाद डेढ़ लाख रुपए तय हुआ, जिसमें पचास हज़ार रुपये पहले ले लिए, एक लाख रुपए लेते हुए आज ही रंगे हाथों पकड़े गए।
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। गलोरी सर।
कि क्या घटना घटित हुई है?
सर मैं ग्राम पंचायत भरसूला से सरपंच पद का चुनाव लड़ा हूँ और पाँच वोटों से जीता हूँ। और श्रीमान तहसीलदार ने मुझसे कहा कि आपकी कुछ गड़बड़ होने वाली है और आप यहाँ आ जाओ। तो मैंने कहा सर मैं आता हूँ। तो फिर इनने मुझसे कहा कि ठीक है मैं मदद करूँगा और सामने वाली पार्टी पंद्रह लाख रुपया दे रही। तो मैंने कहा साहब मेरे पास पंद्रह लाख रुपया नहीं है, मैं जो कुछ था चुनाव में लग चुका है और मैं पैसा कहाँ से दूँ, जो होगा सो मैं थोड़े बहुत एक लाख रुपया करके मैंने इनको दिए।
तो पहले पहले कितने दिए थे?
एक लाख रुपया मांग की इनने, एक लाख मैंने दिया है अभी आज तहसीलदार साहब को,
कब दिया एक लाख? किसको दिए? तहसीलदार साहब का नाम पता है आपको?
सुधाकर तिवारी, खनियाधाना तहसील।
खनियाधाना तहसीलदार। आज ही दिए हैं?
हाँ जी,
इसके पहले और दिए थे क्या?
पहले नहीं दी साहब।